दोस्तो अकशल कई बार हमें बड़े बड़े कमडो को दो कम्रों में ड़ाइड करना पढ़ जाता है जिसके लिए हमें बहुत ज़्यादा समान लाना पढ़ता है और एक दिवार बीच में ख़री खरवानी पड़ती है दोस्तो उसमें काफी समय भी लग जाता है उसी को आसान कड़ते हुए ये दिवार बनाई गई है एवर लोग मोडिलर वॉल दोस्तों ये प्लास्टिक के बक्सिस होते हैं और पिंग बक्सिस को एक बसरे से ज्वाइंट करके एक बड़ी दिवार बनाई जा सकती है जो बहुत ही कम समय के अंदर बहुत ही अच्छी दिवार बन कर तैयार हो जाती है और ये दिखने में भी काफी ज्यादा खुबसूरत लगती है दोस्तो इस दिवार के जर्ये आप बहुत ही कम समय के अंदर एक बले कमरे को दो कमरों के अंदर डिवाइड कर सकते हैं वह भी बहुत ही असानी के साथ दोस्तो सीर्य तो आप में बहुत देखी होंगी लेकिन आज हम आपको एक वैसी सीवरी दिखा रहे हैं जिसको आप खोल भी सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं दोस्तो चोटो चोटे घरों के अंदर अक्सर स्पेस कम होने की वज़े से सीर्य को चड़ाना काफी मुश्किल काम होता है इन बुदर के दुआरा बनाई गई ये सीर्य काफी ज्यादा हेलफूल है जिन घरों में स्पेस कम होता है इस सीडी का आप अपने इच्छानущार खोल भी सकते हैं और इच्छानुसार बंद कर सकते हैं और दोस्तो ये देखने में भी कफी जादा स्रूऀ सोरत लगती है और इससे आपका काम भी हो जाता है और आपका इस पेस भी काम भे जादा बच जाता है दोस्तो फॉल्डिन टेबिल तो आपने देखे ही होंगे लेकिन उत देखने में इतने ज़्यादा खबसूरत नहीं लगते है जितना के ये टेबिल देख रहा है ये टेबिल खुबसूरत होने के साथ आपके घर की खुबसूरती को भी बड़ा देता है इस टेबिल को आप छोटा भी कर सकते हैं और बड़ा भी कर सकते हैं दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा जो लोग वीलचेर पर होते हैं उनके लिए सीडिया चरणा एक बहुत ही ज्यादा मुश्किल काम होता है दोस्तों ये सीडिया ऐसे डिजाइन की गई है जब कोई भी वीलचेर वालो वेक्ट यहां आता है तो ये सीडिया अंदर हो जाती है और एक लिफ्ट निकल कर आजाती है फिर वो उस वेक्टे को लिफ्ट उपर ले करके जाती है और उतार देती है और उसके बाद ये सीडिया पहले की तरह हो जाती है तो दोस्तो ये उल्डोग के लिए बहुत ही ज़्यादा है जो लोग विल्चेर पर होते हैं दोस्तो वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें